हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड की इंग्लिश की worksheet number 28। तो बच्चों आज की इस worksheet का टॉपिक है grammar. तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है रीड एंड ड्रॉ, पढ़िए और ड्रॉ करिए। फर्स्ट है the mouse is under the table, mouse table के नीचे है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये टेबल है और इसके नीचे माउस है। नेक्स्ट है the cat is on the mat, बिल्ली मैट पर है, चटाई पर है। तो बच्चों आपको बिल्ली और चटाई का इस तरीके से यहाँ चित्र बनाना है। नेक्स्ट है this is a box for toys, यह बॉक्स टॉयज़ के लिए है, खिलौनों के लिए है। तो बच्चों आपको यहाँ पर इसी तरीके का टॉयज़ के लिए बॉक्स बनाना है। नेक्स्ट है the door is between two windows, दरवाज़ा दो विंडो के बीच में है। तो इस तरीके से बच्चों आप एक दरवाज़ा बनाएंगे जो कि दो विंडोज़ के बीच में होगा। नेक्स्ट है ऑब्जर्व द पिक्चर्स, पिक्चर्स को देखिए इन सीक्वेंस नंबर से एंड कंप्लीट द ब्लैंक्स, और नीचे जो ब्लैंक्स हैं, जगह है, उसे कंप्लीट करिए। आप यहाँ देख रहे हैं फर्स्ट जो पिक्चर है इसमें जो चाइल्ड है वो सॉक्स पहन रहा है, सेकंड में ड्रेस पहन रहा है और थर्ड में शूज़ पहन रहा है। अब हमें यहाँ पर इन ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है। इट इज़ स्नोइंग टुडे, आज बर्फ़ पड़ रही है। I am going to play with my friend, मैं अपने फ्रेंड के साथ खेलने के लिए जा रहा हूँ या जा रही हूँ। First I am going to wear, सबसे पहले मैं क्या पहनूंगा? क्लॉथ्स पहनूंगा। तो सबसे पहले क्या पहनेगा यहाँ पे बच्चा? क्लॉथ्स पहनेगा। नेक्स्ट है then I am going to wear, उसके बाद क्या पहनूंगा? सॉक्स पहनूंगा। नेक्स्ट है last I am going to wear, सबसे बाद में क्या पहनूंगा? शूज, मैं सबसे बाद में शूज पहनूंगा। नेक्स्ट है now write steps for how to dress to go to school in the winter season. अब आपको स्टेप लिखने हैं कि किस तरीके से सर्दियों में हम ड्रेस पहनकर स्कूल जाते हैं। फर्स्ट स्टेप है I wear my shorts after bath, नहाने के बाद मैं अपने शॉर्ट्स पहनता हूँ। देन सेकेंड स्टेप क्या होता है, I put on my school shirt and pant, उसके बाद मैं अपनी स्कूल की शर्ट और पैंट पहनता हूँ। Then third I wear my tie, उसके बाद टाई पहनता हूँ। Fourth I wear my socks, मैं अपने सॉक्स पहनता हूँ। फिफ्थ स्टेप होता है आई वियर माई शूज़, मैं अपने शूज़ पहनता हूँ। और लास्ट स्टेप क्या होता है, I comb my hair and get ready to go to school, सबसे बाद में मैं अपने हेयर कॉम करता हूँ और स्कूल जाने के लिए तैयार हो जाता हूँ। Now question three, Write steps of making a snowman. Snowman बनाने के स्टेप्स लिखिए। You can use following helping words. यहाँ पर कुछ हेल्पिंग वर्ड्स दिए गए हैं, आप इनका भी यूज कर सकते हैं। Helping words are sticks, snow, round, eyes, nose, hat, buttons, join, make, smile and stand. You can see here, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से स्नोमैन बनाना है। फर्स्ट स्टेप इस तरीके से, सेकंड में इस तरीके से बनेगा और लास्ट में इस तरीके से रेडी हो जाएगा। फर्स्ट सबसे पहले वी मेक टू राउंड, इस तरीके से हम टू राउंड बनाएंगे big and small balls of snow. हम दो गोल छोटी और बड़ी बॉल्स बनाएंगे स्नो की। Then we join both balls by putting small ball on the top of the big ball. उसके बाद हम दोनों बॉल्स को ज्वाइन कर लेंगे, जोड़ लेंगे छोटी बॉल को बड़ी बॉल के ऊपर रखकर। Next we make another small ball. उसके बाद हम बर्फ की एक और छोटी सी बॉल बनाएंगे टू मेक हिज फेस, उसके चेहरे को बनाने के लिए, and put it on top of both balls with a hat. और उसके बाद दोनों बॉल्स के ऊपर एक हैट के साथ रख देंगे। Then we make eyes, nose with a smile face of snowman. उसके बाद हम स्नोमैन के चेहरे पर स्माइल के साथ आईज बनाएंगे और नोज बनाएंगे। At last we make hand using the sticks. हम स्टिक्स के यानी कि लकड़ी को यूज करके हैंड बनाएंगे and apply the buttons on second snowball. और जो दूसरी बर्फ की बॉल है उस पर हम बटन बनाएंगे। Our snowman is standing with a smile face. और अंत में क्या होगा, हमारा स्नोमैन स्माइल फेस के साथ खड़ा है। क्वेश्चन फोर है circle the given words from the word box. नीचे एक वर्ड बॉक्स दिया गया है, उसमें नीचे दिए गए वर्ड्स को सर्कल करना है। Write their rhyming words also, उनके जो तुकांत शब्द हैं उन्हें भी लिखना है। अब सबसे पहले देखते हैं words. Flower, ladybug, bee, insect and ant. अब इसमें हमें इन्हें ढूंढना है। सबसे पहले देखते हैं फ्लावर। फ्लावर कहाँ पर है? फ्लावर यहाँ पर है। नेक्स्ट है लेडी बग, लेडी बग यहाँ पर है। उसके बाद है बी, तो बी यहाँ पर है। देन इंसेक्ट, इंसेक्ट यहाँ पर है। और लास्ट क्या है? आंट, आंट यहाँ पर है। अब हमें इनके राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। तो फ्लावर का राइमिंग वर्ड्स है स्लोअर, लेडी बग का राइमिंग वर्ड है डीबग, बी का राइमिंग वर्ड है फ्री, इंसेक्ट का है रिफ्लेक्ट और एंट का है पेंट।
Now question five, read and answer the questions. पढ़िए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। बैट्स एंड बर्ड्स, ये जो पैराग्राफ है वो बैट्स के और बर्ड्स के बारे में है। Both bats and birds can fly, दोनों ही बैट्स बोलते हैं चमगादड़ को। बैट्स और बर्ड्स दोनों ही उड़ सकती हैं। You might see them on a roof top, उन्हें आप रूफ टॉप पर दोनों को देख सकते हैं। इन अदर वेज, और दूसरी तरीके से, bats and birds are very different. Bats और जो बर्ड्स हैं वो बहुत ही अलग हैं। बर्ड्स हैव फेदर्स, बर्ड्स के पंख होते हैं। बैट्स हैव फर, लेकिन बैट्स के फर होते हैं। बर्ड्स हैव बीक्स, बर्ड्स की चोंच होती है। बैट्स हैव टीथ, लेकिन बैट्स के दांत होते हैं। Bats hang upside down when they rest, bats जब आराम करती हैं तो वो ऊपर से नीचे की तरफ लटकी हुई होती हैं। बर्ड्स नेवर डू दैट, लेकिन जो बर्ड्स होती हैं वो ऐसा कभी नहीं करती। Bats and birds are very easy to tell apart, bats और बर्ड्स को बताना बहुत ही आसान है कि वो किस तरीके से अलग हैं। When they are not flying, जब वे उड़ नहीं रही होती हैं। Now question is how are bats and birds alike. Bats और बर्ड्स एक समान कैसे हैं? ऑप्शन है both have feathers, both hang upside down, तो दोनों ही गलत हैं, दोनों के फेदर नहीं होते और दोनों ही अपसाइड डाउन में नहीं लटक सकती। बट बोथ कैन फ्लाई, लेकिन दोनों उड़ सकती हैं, तो यही उनमें इक्वलिटी होती है। नेक्स्ट है how are bats and bird different. Bats और बर्ड्स कैसे डिफरेंट हैं? बैट्स लैंड ऑन रूफटॉप, ये भी नहीं है। बैट्स हैव फर, ये सही है, बट यहाँ हमें बताना है कैसे डिफरेंट है। बर्ड्स हैव टीथ, बर्ड्स के यहाँ पर टीथ नहीं होते क्योंकि बर्ड्स के तो बीक होती है। नेक्स्ट है write another way that bats and birds are different. अब हमें कोई और तरीका बताना है कि किस तरीके से बर्ड्स और बैट्स डिफरेंट होती हैं, अलग होती हैं। आंसर है bats are mammals, bats mammals होते हैं, स्तनधारी होते हैं। So they don't lay eggs, और इसीलिए वो अंडे नहीं देते हैं। बट बर्ड्स ले एग्स, लेकिन जो बर्ड्स होती हैं वो अंडे देती हैं। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.